नमस्कार साथियों साथियों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आप जैविक बेट लगाकर केचुआ खाद तैयार करना चाहते हो और केचुए की संख्या में कैसे वृद्धि की जाए तो इसका एकमात्र उपाय है जो मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। आप कैसे केचुए की संख्या में वृद्धि कर सकते हो बहुत ही कम समय के अंदर, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। किसान भाइयों, यदि आप अगर बेट लगाकर जैविक खाद तैयार करना चाहते हो तो आपको एक गोल तैयार करना रहता है। आप देख सकते हैं इस तरीके का हमने गोल बना रखा है। ये करीब बारह घंटे तक हमने गोल को तैयार किया है। इसके बाद हम इसमें बेट के अंदर छिड़केंगे। ये गोल हमने कैसे तैयार किए हैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी साथियों तक एक बार जरूर शेयर कीजिएगा। तो साथियों, सबसे पहले हमें इस गोल को तैयार करने के लिए आपको क्या करना होगा, गुड़ की आवश्यकता होगी और एक बेसन की आवश्यकता होगी। इन दोनों का आपको क्या करना होगा, गुड़ और बेसन का मिक्स करके गोल तैयार करना है। तो हम देख लेते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर गुड़ जो है इसको बहुत अच्छी तरीके से बारीक पीस के इसके अंदर पानी के अंदर डालना है। आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि गुड़ जो है बिल्कुल बारीक करके पानी के अंदर गोल हो जाना चाहिए, यानी कि जो पानी का कलर होता है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से चेंज हो जाना चाहिए। तो हम क्या करते हैं कि अभी इसके अंदर गोल को अच्छे तरीके से तैयार कर दिया हमने। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें हमने गुड़ को गलाया है, लेकिन अभी नहीं गलाया है। ये करीब दो घंटा पुराना है, अभी हमने दो घंटे ही हुए हैं, लेकिन हम इसको 10 से 12 घंटे तक गोल को तैयार करके रखेंगे। तो हम अभी इसको हाथों से अच्छे तरीके से मसल देते हैं या पीस देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से बारीक होकर और इस पानी के अंदर गोल मिक्स हो जाए। इसको गोल को अच्छी तरीके से गुड़ को पानी के अंदर मिक्स करने के बाद आपको इसमें क्या करना रहेगा कि आपको बेसन डालना रहेगा। बेसन को भी आपको इसको अच्छे तरीके से डाल दीजिएगा। बेसन जो आप इसके अंदर डालोगे तो डालने के बाद इसके अंदर बूंद नहीं बनना चाहिए। बेसन जो है बारीक बारीक जो चिपक जाता है वैसा नहीं चिपकना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसके अंदर बेसन को डाल देते हैं अच्छे तरीके से। जितने मात्रा में डालना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप मान लीजिए पाँच लीटर पानी ले रहे हो तो उसमें आपको दो किलो गुड़ लेना है और एक किलो बेसन कम से कम आपको लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप ले सकते हैं, लेकिन इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है, बेसन और गुड़ को डालने के बाद पानी में आपको इसमें अच्छे तरीके से दोनों को मिक्स करना है। आप देख सकते हैं मेरे हाथों में इस तरीके से बेसन की जो बूंदियाँ बन जाती हैं, ऐसी बूंदी नहीं बनना चाहिए। पूरा बेसन को इस पानी के अंदर हमें मिक्स करना है और अच्छे तरीके से हमें इसको मिला देना है। मिलाने के बाद इसको करीब करीब 10 से लेकर 12 घंटे तक इस मिक्स घोल को हमें बाल्टी के अंदर रखना है। तो अच्छे तरीके से ये मिल जाएगा और मिलने के बाद फिर हमें जो गोल तैयार हो जाएगा उस गोल को अगर हम बेड के अंदर छिड़कते हैं तो हमारे केचुए की संख्या में है जो करीब 25 से लेकर 30 दिन के समय के अंदर ही अपने डेढ़ से दो गुना वृद्धि हो जाएगी। तो चलिए हमारा ये गोल जो है देख सकते हैं आप, करीब 12 घंटा पुराना हो चुका है। आप देख सकते हैं इस तरीके से एक गोल तैयार हो जाएगा। तो इस गोल को हम क्या करते हैं, जो हमने बेड लगा रखा है इस बेड पर धीरे धीरे करके पूरे बेड पर हम छिड़क देते हैं। तो आपको इस तरीके से बेड के ऊपर छिड़कना है, आपको इसके अंदर अलग से हाथों से मिक्स करके नहीं मिलाना है। आप सिर्फ एक कप या जो भी आपका पानी छिड़कने का जो होता है उसके सहायता से आप इसके ऊपर अच्छी तरीके से छिड़क सकते हैं। छिड़कने के बाद आप देख लीजिएगा करीब 15 से 20 दिन का समय या एक महीने का समय आप जब देखोगे एक महीने के बाद में, तो लगभग आपकी केचुए की संख्या में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वृद्धि हो जाएगी। तो आप अगर इस तरीके का प्रयोग करते हो तो अवश्य ही आपका भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपके जो बेड के अंदर केचुए की संख्या है बहुत ही तीव्र गति से वृद्धि हो जाएगी। तो साथियों, हमारे द्वारा इस वीडियो में जो आपको जानकारी बताई गई है कि केचुआ का खाद अगर आप घर पर तैयार करते हो तो इसमें केचुए की संख्या में कैसे वृद्धि की जाए, ये एकमात्र सबसे बहुत ही और सबसे सस्ता तरीका है। अगर आप इसे अप्लाई करोगे, आप इसे प्रयोग करोगे तो आपके भी केचुए की संख्या में अवश्य वृद्धि होगी। और साथियों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।